दोस्तों, स्वागत आपका TECHNICAL GYAAN में। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है कि हमें कोविड में एसी का यूज़ वाकई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि सोशल मीडिया पे ऐसे कई मैसेज जो सर्कुलेट हो रहे हैं कि हमें कोविड में एसी का जो है यूज़ बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, वाकई क्या ये बात सही है? तो हम इस बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे। देखिए दोस्तों, मुख्य जो जो एसी होते हैं वो दो तरह के होते हैं। एक वो एसी जो घरों में यूज़ किया जाता है, एक दूसरे AC hospital, mall, cinema hall और रेस्टोरेंट में यूज़ किए जाते हैं। तो दोस्तों, घर वाले एसी और hospital वाले एसी में जो है काफ़ी फ़र्क होता है। अब कैसे होता है, देखिए घरों में जो एसी यूज़ किए जाते हैं वो Window ac यूज़ किए जाते हैं, जिसमें यहाँ पे एयर ब्लोअर होता है और यहाँ पे इसकी कूलिंग कॉयल होती है। ये एयर ब्लोअर से सीधा एयर आती है रूम के अंदर और वापस एयर जो सर्कुलेट होकर इस कोल, इसकी जो कूलिंग कॉयल है यहाँ से एयर सक होती है और फिर वापस से ठंडी होकर इसमें चली जाती है। अब सपोज अगर इसके अंदर दो इंसान बैठे हुए हैं और दोनों एकदम स्वस्थ हैं, चाहे वो तीन इंसान बैठे हैं, वो तीनों के तीनों एकदम स्वस्थ हैं, तो उस कंडीशन में यहाँ पे कोविड होने के चांस बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये जो पर्टिकुलर एयर है एक ही रूम में सर्कुलेट होती है। इसमें ये जो एयर है किसी दूसरे रूम में नहीं जा रही है, पर्टिकुलर एसी इसी रूम के लिए लगा हुआ है, तो यहाँ पर आप एसी बिल्कुल बिंदास होकर जो है अपने रूम में चला सकते हैं, आपको यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए और ना ही होगी। और दूसरा रूमों में जो यूज किया जाता है वो किया जाता है split ac. सेम इसका प्रिंसिपल भी यही है, यहाँ से इसकी एयर जो है निकलती है और यहाँ पे ऊपर जो है इसका कूलिंग कॉयल होती है। यहाँ से सीधा एयर आई, इस रूम को इसने ठंडा किया और वापस ये जो एयर इसमें कूलिंग कॉयल में चली गई और यहाँ से वापस से चिल्ड होकर आई। इस कंडीशन में ये एसी तभी यहाँ पे हार्मफुल है अगर यहाँ पर कोई कोविड का जो है पॉजिटिव पेशेंट आ जाए, क्योंकि जब ये पॉजिटिव पेशेंट आ जाएगा तो वापस एयर सर्कुलेट होगी, तो उस कंडीशन में जो है आपको यहाँ पे है कोविड होने के चांस बढ़ जाते हैं। लेकिन अगर आपके यहाँ पे फैमिली इस रूम में है, सारे इसमें बैठे हुए हैं और एसी को यूज कर रहे हैं, चाहे वो चार बंदे हो चाहे पांच हो, तो उस कंडीशन में जो है Window ac आप घर में एकदम चला सकते हैं, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो है सारे स्वस्थ होने चाहिए। अगर किसी को कुछ संदेह है कि वो पॉजिटिव हो सकता है तो आप उसको अलग से रूम में क्वारंटीन कर सकते हैं। उस कंडीशन में आप यहाँ पे एसी ना चलाएं। दोस्तों, बात करते हैं अब hospital में यूज होने वाले एसी की। जो hospital में यूज होते हैं वो होते हैं central air condition. Central air condition दोस्तों होता क्या है, यहाँ पे एक एसी होता है जिससे कि जो डक्ट है पर्टिकुलर जो है हर रूम में जाती है। अगर मेरे यहाँ पे पांच रूम मैंने बना दिए हैं तो यहाँ से पर्टिकुलर डक्ट जो है हर एक रूम में जाती है, लेकिन इनकी जो डक्ट है कॉमन होती है, यानी इसकी एयर इस रूम में भी आ रही है, इस रूम में भी आ रही है, इस रूम में भी आ रही है और इस रूम में भी आ रही है। इसे अगर TECHNICAL भाषा में कहो तो एयर हैंडलिंग यूनिट कहते हैं, जिससे कि ठंडी एयर आती है और वापस जो है इसकी जो रिटर्न है इसकी भी डक्ट एक कॉमन होती है और ये वापस रिटर्न जो है इसमें आती है। अब सपोज यहाँ पे एक पेशेंट, दो पेशेंट एडमिट हैं, दो पेशेंट जो हैं हर एक रूम में एडमिट हो रखे हैं इस समय, दो इसमें, दो इसमें, दो इसमें, दो इसमें, दो इसमें। अब सपोज ये वाला जो पेशेंट है ये पॉजिटिव है, ये पेशेंट पॉजिटिव है और ये सारे पेशेंट जो है नेगेटिव हैं, यानी इनको लग रहा है कि इन्हें Corona हो सकता है, लेकिन इनकी रिपोर्ट अभी नहीं आई। अब होगा क्या, यहाँ पे जैसे ही इसमें एसी चलता है तो इसकी एयर यहाँ पे आती है और वापस एयर सर्कुलेट होकर वापस इस एचयू में जाते हैं तो वापस वही एयर इन सारे रूमों में जो है सर्कुलेट हो रही है, क्योंकि इसमें जो है सेंट्रलाइज एयर कंडीशनिंग है। इसमें जो एक एसी है कम से कम 10 से 12 रूमों को जो है ठंडा करता है। तब इस कंडीशन में होगा क्या, अगर ये पॉजिटिव है तो इनके यहाँ पे पेशेंट के जो है पॉजिटिव होने के चांस जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि इनके जो है कॉमन एयर कंडीशनिंग है। इसलिए अपने गवर्नमेंट इस समय क्या कर रही है, वो उन एसीओ को हटा के यहाँ पे हर एक रूम में पर्टिकुलर जो है Window ac फिक्स हो रहा है इस समय, ताकि इस जो पेशेंट है इसकी वजह से कोई दूसरा पेशेंट जो है इन्फेक्टेड ना हो। इसीलिए गवर्नमेंट ने एडवाइजरी भी जारी करी कि आप किसी भी hospital, मॉल या सिनेमा हॉल में ना जाएं या फिर रेस्टोरेंट में ना जाएं, क्योंकि इनमें जो है सेंट्रलाइज एयर कंडीशनिंग यूज होती है और ये एयर कंडीशनिंग कोविड के बिहाफ पे या कोविड के हिसाब से जो एयर कंडीशनिंग है जो है बहुत ही जो है खतरनाक होती है ये वाली। इसीलिए मेरा भी आपसे रिक्वेस्ट है, आप किसी भी, जब तक ये महामारी चल रही है, आप किसी भी ऐसे रेस्टोरेंट में ना जाए, सिनेमा हॉल में ना जाए। हालांकि ये क्लोज है, hospital को भी कम से कम जो है ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड करें, वहाँ पे ना जाए, ज़्यादा इमरजेंसी हो तब जाएं, क्योंकि इन सब में जो है अभी भी जो है सेंट्रलाइज एयर कंडीशनिंग यूज़ हो रही है, Window ac हर एक में नहीं लगा हुआ है। तो दोस्तों आप जब भी घर में एसी यूज़ करते हैं, अगर आप पूरी तरह से स्वस्थ हैं तो आप इन एसीओ को एक डिज़ायर टेम्परेचर पे, डिज़ायर टेम्परेचर यानी 25 से 26 डिग्री सेल्सियस पे इन एसी को जो है आराम से आप यूज़ करिए। ज़्यादा चिलिंग के लिए मैं आपको मना करूंगा 20 से 21 डिग्री, ये जो है इस समय काफ़ी जो है आपके लिए हार्मफुल हो सकता है। आप 25 से 26 डिग्री पे एसी को चलाइए। सारे स्वस्थ हैं तो आप बिल्कुल एसी यूज़ कीजिए, लेकिन अगर कोई भी फैमिली में पेशेंट जो है आपका पॉजिटिव है या उसको कुछ लग रहा है, बुखार खांसी वगैरह हो रही है, तो उस कंडीशन में आप उसको क्वारंटीन रखना, उसके साथ जो है एसी वाले रूम को शेयर मत करना। इसमें आप भी सेफ रहेंगे और जो दूसरा है वो भी सेफ रहेगा। और दूसरा, ऐसे प्लेसेस पे जाने पे आप अवॉइड करें जहाँ पे सेंट्रलाइज एयर कंडीशनिंग है। सेंट्रलाइज एयर कंडीशनिंग की निशानी ये होती है, इसकी जो सीलिंग होती है यहाँ पे जो है ऐसी ग्रिल लगी होती है, देखा होगा आपने, ऐसी ऐसी ग्रिलें लगी होती है, ये इसकी ग्रिलें होती हैं और यहाँ से जो है एयर जो है बाहर आती है। हर एक रूम में आपको ऐसी, इसमें 3 फुट की भी ग्रिल होती है, 4 फुट की भी ग्रिल होती है। तो यहाँ से जो कॉमन ग्रिलें होती हैं, तो इसलिए यहाँ पे बीमारी होने के चांसेस जो है बढ़ जाते हैं, क्योंकि एयर जो है जो है इन्फेक्टेड हो जाती है। इसलिए आप इन जगह से दूर रहना। तो दोस्तों उम्मीद है आपको इसमें से थोड़ा बहुत भी अगर आपके समझ में आया तो दोस्तों आप इसमें लाइफ में जरूर अपनाइएगा, ताकि इस बीमारी को जो है बढ़ने से रोका जा सके। दोस्तों अगर कैसी लगी आपको वीडियो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो उसे सब्सक्राइब जरूर करना और साथ में जो बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आपको टाइम पे मिल जाए। और हाँ दोस्तों, आप अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर जरूर करना। मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में एक नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय, जय हिंद।